नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर आकाश कोटनाला। अगर आप सैमसंग यूजर हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम यहाँ पर सीखने वाले हैं कि किस प्रकार से हम अपने ANDROID फ़ोन को, अपने सैमसंग फ़ोन को एक न्यू लुक दे सकते हैं, एक न्यू थीम हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इन सब के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। आपको बता दें, सैमसंग से संबंधित अन्य वीडियोज आपको चैनल पर दी गई हैं, आप इन्हें देख सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। मैं यहाँ पर जो सैमसंग यूज कर रहा हूँ वह Samsung A34 5G है। आप किसी भी सैमसंग में आप सारे स्टेप इसी प्रकार से फॉलो करेंगे। सबसे फर्स्ट हमें यहाँ पर जो अपनी जो होम स्क्रीन है इस पर यहाँ पर प्रेस करना है और हम यहाँ पर थीम पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। ये सारे जो स्टेप्स हैं, ये सारे के सारे स्टेप आप डायरेक्ट स्टोर पर क्लिक करके भी इसे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर जा सकते हैं। मैं यहाँ पर शॉर्टकट आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर हम अग्री बटन इस पर क्लिक करेंगे। अग्री बटन पर क्लिक करते ही हमारे पास यहाँ पर कई सारी थीम्स यहाँ पर मिल जाती हैं, फ्री भी होती हैं और पेड भी होती हैं। वॉलपेपर सेट्स अगर जो हम करना चाहें तो वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। अपने फ़ोन के आइकन्स चेंज करना चाहें तो वो कर सकते हैं। कई सारे आ, आ, हमें यहाँ पर फ्री में मिलते हैं और कई सारे हमें यहाँ पर पेड भी मिलते हैं, अर्थात हम उन्हें खरीद भी सकते हैं। एक खास थीम मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ जिसे मैं पर्सनल यूज भी करता हूँ और किस प्रकार से आपको इसे यूज करना है वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने विश लिस्ट में यहाँ पर एक थीम यहाँ पर रखी हुई है। आप इस थीम को, इसका नाम आप ध्यान दीजिएगा INVASER। इसके बाद आप देखिएगा कि CHARM। अभी आपने जो वीडियो में आगे जो थीम देखी वो मैं यही थीम यूज कर रहा हूँ और इससे पहले जब मैं सैमसंग J8 use करता था तो उसमें भी मैं इसी थीम को यूज करते आया हूँ। काफ़ी अच्छी थीम है, आप वीडियो में देख भी पाएंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट हमें यहाँ पर डाउनलोड बटन इस पर क्लिक कर लेना है। जो भी थीम्स होंगी सबका आपको लुक यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सैमसंग जितने भी थीम्स हैं सबका लुक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, है ना। तो ये जो थीम है हमने यहाँ पर डाउनलोड कर ली। इसके बाद हम यहाँ पर अप्लाई बटन इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हमने अप्लाई बटन पर क्लिक किया तो ये जो थीम है हमारे ANDROID फ़ोन पर अप्लाई हो रही है। तो एक से दो सेकंड का हमें यहाँ पर वेट करना है और हमारी जो थीम है वो यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है।
इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो फ़ोन है उसका लुक बिल्कुल चेंज हो चुका है। सारे जो आइकन्स हैं वो सारे चेंज हो चुके हैं। आपको मात्र यही थीम नहीं और भी कई सारी थीम मिल जाती हैं। ये बिल्कुल डार्क थीम है। आप देखेंगे कि सारा आ, हमारा जो फ़ोन है उसका चाहे आप मैसेज बॉक्स देखेंगे, अगर आप मैसेज टाइप करेंगे तो वहाँ पर आप देखिएगा तो जगह हर जगह पर आपको देखने को मिलेगा कि जो आ, आपका जो ANDROID फ़ोन है उसका जो लुक है वह काफ़ी चेंज हो चुका है। आप देखेंगे अगर जो मैसेज भी अगर जो आप टाइप करते हैं तो कीबोर्ड आपको अलग से देखने को मिलेगा। तो ये आप जो थीम है आप अप्लाई कर सकते हैं और अपने जो आइकन्स हैं, अपना जो ANDROID फ़ोन है उसे नया लुक दे सकते हैं। आप थीम पर आकर के अन्य वॉलपेपर्स भी या फिर अन्य आइकन्स भी यहाँ पर आप आ, इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं, इन्हें अप्लाई कर सकते हैं। आशा है यह वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो। इसी प्रकार से सैमसंग से संबंधित कई सारे वीडियोज आपको चैनल पर दी गई हैं। साथ ही आपको बता दूं कि आप थीम पर जाकर के ही अगर आप इस थीम को हटाना चाहते हैं तो आप थीम पर जाकर के इस थीम को आप हटा भी सकते हैं। सेम वही प्रोसेस जैसे कि आप आ, आपने अप्लाई किया तो आपको वहाँ पर से यह थीम हटा देनी है। इसके लिए आप माई स्टफ यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर जो पहले वाली जो थीम है डिफ़ॉल्ट, इसको आप सेलेक्ट करेंगे और डायरेक्ट आप उसे अप्लाई कर लेंगे। आशा है यह वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो। अगर यूजफुल थी तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।